बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Class 7 subject science chapter number 9 है Dispersion of Light, और आज हमने करना है जी इसका लॉन्ग क्वेश्चन पेज नंबर 104 पे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ यानी second long question, define total internal reflection, explain explain the phenomena of mirage. ठीक है, मिराज का फिनोमिना बताना है और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हमने बतानी है। तो इसका आंसर है जी पेज नंबर 96 पे ये हमारे पास है जी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, यहाँ से ये यहाँ तक इसका आंसर है ये, और उसके बाद है जी 96 है ये, उसके बाद इसका आंसर जो है जो है जी ये देखिए ये 98 पेज पे ये मिराज वाला, इसकी अच्छा प्रोनाउंसिएशन जो है मिराज करके है, मिराज यानी शीन के साउंड आता है मिराज, ये यहाँ से यहाँ तक है। ठीक है, अब हम इसको वन बाय वन देखते हैं। पहले टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन देख लेते हैं। पेज नंबर है जी 96। When light passes from glass or water into air, जब लाइट ग्लास से एयर की तरफ जाती है, डेंस से रेयर, ग्लास भारी है हवा हल्की है, डेंस से रेयर की तरफ गया, it bends away from normal, तो ये नॉर्मल से अवे चला जाता है। अब ये देखें ये एक रे थी, ग्लास से एयर में जा रही है, ये नॉर्मल है। नॉर्मल क्या करना, आपने कोई भी स्ट्रेट लाइन आपने स्केल से ड्रॉ कर लेनी है। तो ये देखें ये पीछे चली जाती है, नॉर्मल से पीछे की तरफ मुड़ जाती है। But when the angle of incidence is greater than the critical angle, the light rays reflect back into same denser medium. जब मीडियम चेंज होते हैं हमें पता है लाइट जो है वो क्या करती है, लाइट जो है वो मुड़ जाती है, लाइट का डायरेक्शन जो है लाइट की वो चेंज हो जाती है। लेकिन हमने पीछे पढ़ा था अगर लाइट परपेंडिकुलर यानी 90 के एंगल पे फॉल करे तो फिर रिफ्लेक्शन नहीं होती, रिफ्लेक्शन सॉरी रिफ्लेक्शन होती है। तो यही उसने यहाँ पे बताया है, जब एंगल ऑफ इंसिडेंट जो है क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा हो जाए तो लाइट जो है वो बाहर नहीं जाती बल्कि अंदर की तरफ रिफ्लेक्ट हो जाती है। अच्छा, इसको हम कहते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। और अगर आप देखें तो ये यहाँ पे डायग्राम है, इसको देखते हैं, ये रे है, ये देखें ये ग्लास से एयर में गई, ये अवे हो गई। उसके बाद सेकंड रे जो है अगर आप देखें यहाँ पे, यानी क्रिटिकल एंगल की हमने डेफिनेशन पढ़ी थी, ऐसा एंगल ऑफ इंसिडेंट जिसके लिए एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन 90 का हो जाए, यानी कि ये रे बाहर निकलती है लेकिन बेंड नॉर्मल से अवे ही है ना, ये देखिए नॉर्मल से अवे, ये नॉर्मल है, नॉर्मल से अवे है, लेकिन अवे किस तरह है कि 90 का एंगल बना रही है। This is critical angle. जब क्रिटिकल एंगल आ जाता है तो फिर angle of incidence critical angle से भरा हो तो फिर लाइट जो है ये बाहर नहीं जाती बल्कि इस मीडियम में रिफ्लेक्ट हो रही है। देखें ये वाली रे भी और ये वाली रे भी। शर्त क्या है कि लाइट, हमने पहला फिनोमेना देखा कि bend away from normal, normal ये होता है, लेकिन जब एंगल ऑफ इंसिडेंस ऐसा हो कि रिफ्रैक्शन एंगल 90 का बन जाए, ठीक है। जब एंगल यानी रिफ्रैक्ट लाइट रिफ्रैक्ट 90 के एंगल पे हो तब हम कहते हैं that is angle of incident को हम कह देते हैं क्रिटिकल एंगल, ठीक है। आई किसके बराबर आ जाता है, सी के बराबर आ जाता है, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस नहीं कहेंगे बल्कि क्रिटिकल एंगल कहेंगे। अब नेक्स्ट में उसने बताया कि एंगल ऑफ इंसिडेंस इससे ज़्यादा है, जो भी इसकी वैल्यू थी इससे ज़्यादा है, तो फिर लाइट जो है बाहर नहीं जाती बल्कि अंदर की तरफ ही आ जाती है। That is total internal reflection, ये देखें अंदर आ रही है। Total internal reflection take place only कब होता है, light passes from a denser to a rare, light हमेशा भारी से हल्के की तरफ जाए। The angle of incidence of all ray must be greater than the critical angle, ठीक है। एक तो दूसरी शर्त ये है कि भारी से हल्के की तरफ, और दूसरी ये शर्त है कि क्रिटिकल एंगल से एंगल ऑफ इंसिडेंस हमेशा ज़्यादा होना चाहिए। ये था हमारा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। इसके बाद सेकंड पार्ट में उसने पूछा हुआ, ये मैंने कंप्लीट कर लिया टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, आपको यहाँ से यहाँ तक डायग्राम आपने करनी है। मिराज, मिराज क्या होता है, मिराज को इन अदर वर्ड्स हम इल्यूजन कहते हैं। इसको साथ साथ देखते हैं और अंडरस्टैंड करते हैं। फर्स्ट जो है क्वेश्चन है, इसको आप कर दें, काट दें। अच्छा, यहाँ पे वैसे उसने लिखा है कि वाटर आपने सड़क पे देखा हो, गरम जब धूप निकली हो, but when you get there the road is perfectly dry. लेकिन जब उसने कहा आप वहाँ जाते हैं तो पानी जो सड़क जो होती है बिल्कुल खुश्क होती है। The water was never there, what you saw was a mirage. मतलब उसने कहा है कि आप जब देखते हैं कि जब बहुत धूप निकली और सड़क पे आप जाते हैं तो आप पानी देखते हैं, लेकिन जब आप पानी के पास जाने की कोशिश करते हैं, यानी कोई एक से चमकती हुई चीज़ आपको नज़र आती है, लेकिन जब आप उसके पास जाते हैं तो वो ड्राई हो चुकी होती है, कोई सूरज निकला होता है, पानी फ़ौरन गायब हो जाता है। तो वो क्या होता है, मिराज। मिराज क्या है, is an image of some distant object which appears to us due to the reflection, refraction and total internal reflection, यानी ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन की वजह से नजर आता है। The air higher up it's the air higher up is cooler than the air near the road. जो एयर ऊपर होती है वो ठंडी होती है than the air near the road, जो सड़क के करीब होती है। Light travel faster when it reaches the warmer air, ठीक है। उसने कहा लाइट जो है जब वो गर्म हवा के पास हवा में से गुजरती है तो बहुत तेज़ी से गुजरती है। The light rays bends as they travel downward, और वो बेंड हो जाती हैं जैसे जैसे वो नीचे की तरफ आती हैं। किसकी वजह से, रिफ्रैक्शन की वजह से। अब क्या फ़र्क आया, ठंडे से गर्म की तरफ आ रही हैं, ठीक है। लाइट रेज ठंडे में जब जाती हैं, सड़क के करीब जो होती है एयर वो गर्म होती है, सड़क से ऊपर जो होती है वो ठंडी होती है। लाइट ट्रेवल्स क्या करती हैं, ठंडी में से आराम से गुजरती हैं, लेकिन गर्म हवा में से तेज़ी से गुजर जाती हैं। तो ये तेज़ी से गुजरने की वजह से क्या होता है, इनकी बेंड हो जाती हैं और रिफ्रैक्शन का प्रोसेस होता है। Near the ground when air is even more warm, हवा यानी सड़क के करीब जब हवा बहुत गर्म होती है, the light rays travel almost parallel to the ground but continue to bend in other direction. यानी ये लगता ऐसे है कि उसके मुतवाजी हरकत कर रही होती हैं, लेकिन उसने कहा ये दूसरी डायरेक्शन में बेंड भी हो रही होती है, यानी इंटरनल रिफ्लेक्शन का प्रोसेस भी हो रहा होता है जो हमने अभी पीछे देखा है। When we see these bending light rays our brain assume, अब ठीक है ना, रिफ्लेक्-, रिफ्लेक्शन भी हो रहा है और साथ में रिफ्लेक्शन भी हो रहा है, total internal reflection. When we see these bending light rays our brain assume that the rays have travel in a straight line. These rays seem to us as reflecting from water. तो ये हमें ऐसे लगता है कि पानी से रिफ्लेक्ट हो रही है। As a result we see a mirage. Desert travellers often observe mirage. तो हम ये क्या करते हैं, मिराज जो है वो, अ, उस एज्यूम करते हैं, ठीक है, यानी एक्चुअली पानी नहीं होता लेकिन हमें फील हो रहा होता है, किसकी वजह से, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और, अ, क्या कहते हैं उसको, रिफ्लेक्शन की वजह से। रिफ्लेक्शन का प्रोसेस भी होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का भी होता है। तो हमारा ब्रेन जो है वो एज्यूम करता है कि लाइट जो है वो स्ट्रेट लाइन में आ रही है, बल्कि असल में ऐसे नहीं होता। तो डैट इज मिराज। ये था हमारा टॉपिक और ये वाला था टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ठीक है। ये हमारा फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर था जो कि कंप्लीट हो गया।